नेपाल और चीन ने मिलकर दुनिया की सबसे उची चोटी माउंट एवरेस की नई उचाई का एलान किया है माउंट एवरेस की नई उचाई अब 8888.86 मीटर है इस सबसे उची चोटी की नई उचाई का एलान नेपाल के विदेश मंत्री और चीन के विदेश मंत्री द्वारा सहिक्त रूप से किया गया है दोनों देशों ने करीब दो साल तक सर्वे वर्थ पूरा करने के बाद इस नई उचाई की घोशना की है इस मसले पर नेपाल के विदेश मंत्री ने कहा कि यह बेहत खास और एतियासिक पल है वहीं चीन के विदेश मंत्री ने दोनों देशों की दोस्ती को बेमिसाल बताया है आपको बताने कि माउंट एवरेस की उचाई को अंग्रेजों द्वारा पहली बार 1849 में मापा गया था तब से ही इसकी उचाई को लेकर विवाद रहा है नेपाल में साल 2015 में आया भीचन बूकम के बाद से ही यह अटकले लगनी शुरू हो गई थी कि एवरेस की उचाई में बदला हुआ है हाला कि अब माउंट एवरेस की उचाई को लेकर विवाद खत्म हो गया है चीन और नेपाल ने सायुक्त रूप से इलान किया है कि इसकी नए उचाई अब 8,848.86 मीटर है इस मौके पर नेपाल की राश्पती विद्या देवी भंडारी और चीन के राश्पती शीर जिन्पिंग की ओर से लिखे गए पत्र दोनों देशों के मंत्रियों दारा एक दूसरे को साजा किये गए मालूम हो कि पिछले साल चीनी राश्पती की यात्रा के दौरान नेपाल और चीन संयुक्त रूप से एवरेस उचाई की घोशना करने के लिए सहमत हुए थे इससे पहले साल 1954 में भारत के सर्वे आफ इंडिया की टीम ने माउंट एवरेस की उचाई 8,848 मीटर आकी थी लेकिन अब नेपाल चीन की संयुक्त सर्वे में इसकी उचाई 8,848.86 मीटर आकी गई है जानि ताजा उचाई पिछली उचाई से 86 सेंटी मीटर जादा है